चाहिंद आईए हम जो है P by Q के तौर पे PSIR पॉलिटिकल साइंस और इंटरनेशनल रिलेशन के कोश्चन को समझने का प्रियास करें बहुत एजी कोश्चन है इसमें कोई ओजोल है नहीं डारेक्ट एक लाइन का कोश्चन है यह देखो कोश्चन नमबर फोर है बेपर वन सेक प्रिया कि अगर सब्द को समझोगे तो है रूल बाइद पिपल सिंपल डेफिनेशन याद रखना तो डेमोक्रेसी जट्योरी आप सोसाइटी एस वेल एस थियोरी आप कपमेंट डिसकस करने हैं किस इसको कि किस प्रकार से लोगतंत्र जो है समाज की एक थियोरी है और तो और समाज की थियोरी होने के साथ साथ या जो है सरकार की भी एक थियोरी है ठीक है तो कैसे लोगतंत्र समाज की एक थियोरी है और कैसे लोगतंत्र सरकार की एक थियोरी है ठीक है क्योंकि समाज के निर्मान के उपरान थी जो कह सकते हो कि सरकार का गठन हुआ और उसे फिर आज कल modern nation इसे एक बने हैं तो किस प्रकार से जब हम लोगतंद्र की बात करते हैं तो वह समाजिक मुल्य और समाजिक परिपेच्छे में वह प्रशांगिक होता है और किस प्रकार से जब हम ठीक उसी प्रकार लोगतंद्र की ही बात करते हैं तो कैसे वह जो है आप कह सकते हो क सरकार के बारे में भी उसकी बातें प्राशंगिक होती है और सरकार के बारे में भी उसकी बातें कही जाती है तो लोगतंद्र का मतलब समाजिक तंद्र क्योंकि ultimate जो है लोगों से मिलकर ही समाज और स्विल सोसाइटी का निर्मान होता है और एक अच्छे और स्वस्त लोगतंत्र के लिए एक अज़र है strong civil society का भी होना जरूरी है तो जैसे civil society या समाज का निर्मान होता है तो फिर दीरे दीरे समाज का ही एक ब्रहद रूप है state, राज्य, ठीक है पूरे के पूरे समाज के लोग मिलकर ही राज्य का निर्मान करते है करते हैं ना तो यही बातें इसमें कही जा रहे है कि democracy is a theory of society कैसे लोगतंत्र समाज की एक theory है और इसके साथ साथ यह सरकार की भी एक theory है तो इस बातों पे जो है हमें अपना discussion करना है बहुत है सरल question है ठीक है आसा करता हूँ कि यह समझ में आ गया होगा फिर कोई queries बगर हो तो coming box में चरूर पूछे चैहिंद